Hello everyone, welcome to all of you. This is Anju Maurya और आज के इस वीडियो में एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक आपको बताने जा रहे हैं, that is the types of blood vascular system. जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो ब्लड वैस्कुलर सिस्टम है वो दो तरीके का होता है, एक क्लोज टाइप का और एक ओपन टाइप का। आज हम इसी के विषय में चर्चा करेंगे कि क्लोज टाइप और ओपन टाइप में क्या मेजर डिफरेंसेस हैं और ट्रिक के साथ हम इनके एग्जाम्पल्स भी आपको याद करा देंगे। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें क्लोज टाइप का, अ, ब्लड वैस्कुलर सिस्टम में क्या-क्या चीज़ें हैं। देखिए क्लोज टाइप के ब्लड वैस्कुलर सिस्टम में क्या होता है, आप थंबनेल में इसका डायग्राम भी देखिएगा। थंबनेल में हमने डायग्राम इसीलिए लगवा दिया है कि आप इस डायग्राम को देख के बहुत भली भांति समझ सकते हैं डिफरेंसेस। ठीक, देखिए blood circulate within closed vessels, बहुत सारी क्लोज्ड वेसल्स में ब्लड सर्कुलेट करते हैं, लेकिन यहाँ पे ओपन टाइप में होता यह है कि ब्लड वेसल से आके एक बॉडी स्पेस में भर जाते हैं और उस स्पेस को हम हीमोसील या साइनस कहते हैं और उस ब्लड को हम लोग, ब्लड को हीमोलिम्फ कहा जाता है। ठीक है, blood and interstitial fluid are distinct, क्योंकि क्लोज टाइप में ब्लड वेसल्स में ही रहता है, टिश्यू स्पेस में नहीं आता, ब्लड से वेसल से बाहर नहीं आता, तो जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड या एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है वो अलग है और ब्लड अलग होता है। लेकिन यहाँ पे blood and interstitial fluid are not distinct. Open में क्या होता है, ब्लड आके टिश्यू के पास जो है टिश्यू पूरी तरह से ब्लड में डूबे होते हैं, तो इसलिए आप ब्लड और इंटरस्टिशियल फ्लूइड में डिस्टिंक्शन नहीं कर सकते, उसे डिफ्रेंशिएट नहीं किया जा सकता। यहाँ कैपिलरी सिस्टम प्रेजेंट होता है, यहाँ कैपिलरी सिस्टम एब्सेंट होता है। Blood is not in the direct contact with the tissue. अब जैसे यहाँ पे क्या है, मान लीजिए ये हार्ट है और ये टिश्यू है, तो ये आर्टरी आई और आर्टरी कैपिलरी में टूट जाती है और कैपिलरी से फिर गैसेस एक्सचेंज हो जाता है, है ना, कैपिलरी वेन और ये। तो ओपन टाइप क्लोज टाइप में क्या होता है, ब्लड जो है वो टिश्यू के डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं होता, बीच में टिश्यू फ्लूइड होता है, एक मीडियम, मतलब ये कैपिलरी और टिश्यू के बीच में एक टिश्यू फ्लूइड प्रेजेंट होगा। यहाँ पे ऑर्गन और tissue are directly bathed or dipped into blood, जो ऑर्गन या टिश्यू है डायरेक्टली ब्लड के अंदर ही डूबे रहते हैं, हीमोसील के अंदर डूबे रहते हैं। ठीक है, यहाँ exchange of nutrient via tissue fluid या एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड कह देते हैं इसी को। तो न्यूट्रिएंट का एक्सचेंज क्या होता है, ब्लड और टिश्यू के बीच में जो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड होता है, जिसको मिडिल मैन के नाम से भी जाना जाता है, उससे होता है। लेकिन यहाँ exchange of nutrient directly between tissue and blood, क्योंकि टिश्यू खुद ही ब्लड में डूबे हैं तो वहीं डायरेक्ट जो है एक्सचेंज हो जाता है। देखो जो क्लोज टाइप के ब्लड वेस्कुलर सिस्टम आप पढ़ते होंगे वहां पे हमें दो तरीके की मेन ब्लड वेसल देखने मिलती है, डॉर्सल और वेंट्रल। लेकिन ओपन टाइप में केवल डॉर्सल ब्लड वेसल देखने को मिलती है।
क्लोज्ड में क्योंकि ब्लड कैपिलरीज में बहता है, वेसल्स में बहता है, इसलिए क्लोज टाइप CIRCULATORY SYSTEM में हमें ब्लड प्रेशर हाई देखने को मिलता है, यहाँ ब्लड प्रेशर लो देखने को मिलता है। यहाँ ब्लड फ्लो रैपिड होता है और ओपन में ब्लड फ्लो स्लो होता है। ये हाई एनर्जी कंज्यूमिंग सिस्टम है और ये लो एनर्जी कंज्यूमिंग सिस्टम है। ये हाईली एफिशिएंट है, ये लेस एफिशिएंट है। तो इस तरीके से बहुत मेजर डिफरेंसेस हमने आपको बता दिए। अब देखिए पूरे एन, आ, जो है जो क्लोज टाइप का ब्लड वेस्कुलर सिस्टम है वो एनिलिडा में होता है। एनिलिडा मतलब अर्थवर्म में होता है, नेरिस में होता है, लेकिन लीचेस में ओपन होता है। तो एक्सेप्ट लीच, लीच मतलब हेरुडिनेरिया है ना। सिफेलोपोडा मतलब मोलस्का में हालांकि ओपन टाइप होता है, लेकिन मोलस्का का जो आखिरी क्लास है सिफेलोपोडा, उसमें क्लोज टाइप होता है। और वर्टिब्रेट्स, मोस्ट ऑफ वर्टिब्रेट्स में क्लोज टाइप का CIRCULATORY SYSTEM होता है। ओपन याद रखने के लिए हमने एक ट्रिक बनाया हुआ है। आ, जो हेमू है वो हीरा है, हेमू, हेमू बिल्कुल हीरा है, है ना। कहते हैं ना हेमू, कोई एक लड़की है हेमू, वो पूरी तरह से मतलब बहुत हीरा है का मतलब उसके अंदर बहुत सारी क्वालिटीज है। कहते हैं ना भाई हीरा आदमी है, हीरा आदमी का मतलब ये हुआ कि बहुत सारी क्वालिटीज हैं उसके अंदर। तो हेमू से देखो, पहले बात तो हेमू के हेम से जो है हम हेमी कॉर्डेटा, ठीक है, हेमी कॉर्डेटा, यू से यूरोकॉर्डेटा, ठीक, इसमें एम भी आ रहा है मोलस्का, तो हेमी कॉर्डेटा, यूरोकॉर्डेटा, मोलस्का, हीरा से हिर का हिरुडिनेरिया और ए से आर्थ्रोपोडा। तो फिर से देखिए हेमू हीरा है, हेमू हीरा है मतलब आपका क्या हो जाएगा, हेमू से, हेम से हेमिकॉर्डेटा, म से मोलस्का एक्सेप्ट सिफेलोपोडा, यू से यूरोकॉर्डेटा, हिरुडिनेरिया और आर्थ्रोपोडा। तो ये Hirudinaria, Arthropoda, Mollusca, Hemichordata, Urochordata, इसको आप इस तरीके से याद रख सकते हैं। आई होप कि आपको ये वीडियो बहुत यूजफुल लगेगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि आपसे पूछा जाता है। अगर आपने इतने कॉन्सेप्ट अच्छे से याद रख लिए, एग्जाम्पल पूछे जाते हैं। तो आप अगर किसी भी हमारे biology के किसी भी, अ, कोर्स से जुड़ना चाहते हैं, किसी भी स्टेट से हैं, TGT, PGT, LT, GIC या यूपीएससी, अ, या आप कह लो कि, अ, असिस्टेंट प्रोफेसर, DSSSB, EMRS, NVS, KVS के प्रिपरेशन कर रहे हैं biology से, तो आप हमारे बेहतरीन कोर्सेज और बेहतरीन टेस्ट सीरीज के साथ जुड़ सकते हैं। इसके लिए आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके सारी जानकारी ले सकते हैं। Okay, all the best. Note जरूर करिएगा, comment भी जरूर करिएगा कैसा लगा आपको वीडियो, और बाकी आगे मिलते हैं किसी बेहतरीन टॉपिक के साथ। तब तक के लिए all the best, bye bye.